जय हिंद बच्चों, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। हम लोगों ने 2024 में आए हुए सारे मॉडल पेपर का जो सेटअप कंप्लीट कर लिए हैं ऑब्जेक्टिव का। आज जो देखने वाले हैं वो class 12 के hindi elective वाला है। चलिए इसका भी आंसर जल्दी से देख लेते हैं। अगर कोई बच्चे नहीं देखे हैं तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर आप जाकर चेक कर सकते हैं, आप लोग को सारा का सारा ऑब्जेक्टिव जो है मिल जाएगा। जल्दी ही सारे सब्जेक्ट का सॉल्यूशन लेकर आएंगे सब्जेक्टिव वाला। चलिए तो इसको सबसे पहले देख लेते हैं। पहला देखिए क्वेश्चन लिखा हुआ है। क्वेश्चन लिखने से पहले आप ऊपर देख लेती देख लीजिएगा, हिंदी ऐच्छिक का है 2023-24 में जो आया हुआ मॉडल सेट है, 3 घंटे के समय मिलेगा। ये जो आपका पैटर्न बदला उसी के आधार पर सेट किया गया है। तो इसके सेट के अकॉर्डिंग देखिए तो सबसे पहला एक पैराग्राफ दिया हुआ है। पैराग्राफ लिखा है, विज्ञान की प्रगति से आधुनिक सुख सुविधाओं सुख साधनों में पर्याप्त वृद्धि हुई है इन साधनों के उपयोग से। तो देखिए यहाँ जो बताया गया वो विज्ञान के बारे में बताया गया, आप लोग पूरा पैरा पढ़ लीजिएगा। हम लोग इसके आंसर पर आते हैं। पहला क्वेश्चन दिया है, विज्ञान की प्रगति से किसमें वृद्धि हुई है। तो ये अगर आप पैरा पढ़िएगा तो आपको इसमें दिखेगा आधुनिक सुख सुविधाओं की वृद्धि हुई है, है ना। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आप देखिएगा आधुनिक सुख साधनों की जो वृद्धि हुई है। दूसरा लिखा हुआ है कि विज्ञान की प्रगति हमारे लिए चिंता का कारण क्यों है। तो जो विज्ञान की जो प्रगति हुई है, जो विकास हुआ है, उसके कारण क्या होता है कि मानव बुद्धि जो है कुंठित हो रहा है, शारीरिक स्वास्थ्य भी गिरावट आ रही है और मानव का जो मस्तिष्क है, स्वास्थ्य है, वो भी गिरावट आ रहा है। यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इनमें से सभी। पैरा को पढ़िएगा, पैरा में सारी चीज़ें जो है वो दी हुई है। क्वेश्चन नंबर 3 पर आते हैं, उपयुक्त गद्यांश के लिए उपयुक्त शीर्षक क्या हो सकता है। देखिए विज्ञान के बारे में बताया गया तो जाहिर सी बात है कि विज्ञान के बारे में होगा, अस्थायी सुख सुविधा हो नहीं सकता है, वैज्ञानिक प्रगति व अध्यात्म ये ज़्यादा बेटर लग रहा है, या वैज्ञानिक जनित उपलब्धि है, तो मेरे हिसाब से जो है कि ये ज़्यादा बेटर लगेगा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, चलिए ऐसे विज्ञान के बारे में बताया गया तो दोनों में से हो सकता है। जैसे विज्ञान के बारे में तो विज्ञान जनित उपलब्धियां भी हो सकता है क्योंकि विज्ञान के विषय में बताया गया है। मेरे हिसाब से ज़्यादा बढ़िया रहेगा विज्ञान की प्रगति के बारे में बताया गया है और उसके अध्यात्मवाद के बारे में बताया गया है। ठीक है ना। चलिए, विज्ञान जनित बुराइयों से मुक्त कैसे मिल सकती है, यानी कि जो विज्ञान से जनित जो जो बुराई है, क्योंकि देखिए विज्ञान जो देती है वो अच्छी चीज़ें भी दी है और बुरी चीज़ें भी दी हुई है, तो हमें क्या करना है कि उसकी बुराइयों से हम अपने आप को कैसे बचा सकते हैं। तो ऑप्शन देखिए, वैज्ञानिक प्रगति से, आधुनिक सुख सुविधाओं के उपयोग से, भौतिक और आध्यात्मिक उन्नति के संतुलन समाज से स्थापित करके। देखिए संतुलन अगर हम लोग करते हैं तो ही जाकर इसकी बुराई को कंप्लीट किया जा सकता है, खत्म किया जा सकता है। आगे आते हैं, निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़ना है और इसका उत्तर जवाब देना है। इसमें जो भी सवाल पूछा जाएगा। चढ़ रही है धूप गर्मियों के दिन, दवा का <clears throat> तमन माता रूप उठी झुलसाती है, झुलसाती हुई लू, रुई का ज्वाला जलती हुई भूख, गर्द चिटनी छा गई, प्रायः हुई दोपहर दोपहर वह दौड़ती पत्थर, है ना, दौड़ती पत्थर। तो देखिए पहला जो क्वेश्चन लिखा हुआ है फाइव में, इसमें लिखा है कि कवि किस ऋतु का वर्णन कर रहे हैं। तो यह देखिए धूप के बारे में है, अर्थात वो ग्रीष्म ऋतु के बारे में वर्णन किया गया है। यहाँ वह का क्या अर्थ है, यहाँ इस पोएम में देखिए वह का अर्थ है, अर्थ यहाँ पे देखिए वह बताया गया है कहीं पर, वह वह तौड़ती धूप। तो यहाँ पे जो वह शब्द इस्तेमाल किया गया है वो किसके लिए है, स्त्री के लिए है, पुरुष के लिए है, या एक वृद्ध व्यक्ति के लिए या बच्चा के लिए है। यह जो इस्तेमाल किया गया है वो एक स्त्री के लिए किया गया है, ठीक है। उपयुक्त गद्यांश के लिए सबसे उपयुक्त शीर्षक क्या हो सकती है, यानी यहाँ जो दिया हुआ गद्यांश है इसके लिए क्या शीर्षक हो सकता है ना। तो इसके लिए शीर्षक ऑप्शन देखते हैं, रुई है, चिंगी है, तौड़ती पत्थर या दोपहर है। तो मेरे अनुरूप जो है तौड़ती पत्थर ज़्यादा बढ़िया रहेगा। दोपहर के बारे में तो ये बताया गया, लेकिन वो तौड़ती पत्थर के बारे में है। यहाँ पत्थर किसका प्रतीक है, तो पत्थर जो है वो आपकी कठिनाइयों का प्रतीक है, कठिनाइयों को तोड़ रही है, साहस को थोड़ी तोड़ेगा। क्वेश्चन नंबर एट का, ठीक है। अतः रचनात्मक और अभिव्यक्ति में, तो पहला क्वेश्चन जो लिखा हुआ है रचनात्मक और अभिव्यक्ति में, पहला क्या है देखिएगा, प्राप्त संदेश का कूट वाचक कौन होता है। जो संदेश प्राप्त होता है, कूटवाचक माने बोलने वाला व्यक्ति जो है वो कौन होता है, तो प्राप्त करता होता है ना, जो प्राप्त करता वही होता है इसका। लाइव शब्द का क्या मतलब होता है, देखिए हो गया न्यूज़ वगैरह में हम लोग लाइव आते हैं तो उसका लाइव का क्या अर्थ होता है। तो ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन में लिखा है जिसका सीधा प्रसारण हो, ठीक है, जिसका बाद में प्रसारण नहीं, जिसका बाद में होगा थोड़ी होगा, जिसका पहले प्रसारण नहीं, जो अभी अभी जो चलता है उसी को हम लोग कहते हैं कि वो लाइव प्रसारण चल रहा है। सबसे ऊपर बाईं और प्रेषक यानी पत्र भेजने वाला जो नाम होता है, पता होता है, ऐसे किस पत्र में लिखा जाता है। तो देखिए प्रधान पत्र में नहीं लिखा है, कार्य में ये संदर्भ नहीं है, इसमें व्यक्तिगत पत्र होता है ना, व्यक्तिगत पत्र में हम लोग एड्रेस वगैरह मेंशन करते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन का हो जाएगा आपका डी, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर बारह में आते हैं, बारह में क्या लिखा हो, फीचर से संबंधित निम्नलिखित में कौन सा कथन जो है वो सही नहीं है। फीचर विशेषता का ढंग नहीं है, तो फीचर में लेखक अपने विचारों को डालता है, बिल्कुल डालता है। फीचर लेखन एक तय ढांचा पर फॉर्मूला होता नहीं, इसको नहीं होता है। फीचर लेखन एक तय ढांचा, फीचर का मुख्य उद्देश्य मनोरंजन होता है, बिल्कुल ही होता है। फीचर आमतौर पर सामान्य रिपोर्ट से बड़ा होता है, बिल्कुल होता है। तो इसका आंसर जो हो जाएगा आपका बी नंबर हो जाएगा ना, जो कौन नहीं है।
क्वेश्चन नंबर आते हैं तेरह में। तेरह में क्या पूछा है वो ध्यान दीजिएगा। लिखा है निम्नलिखित में से संपादक कार्य संपादक का नहीं है। देखिए चार ऑप्शन दिया है, चारों में से पूछा गया कौन संपादक का कार्य नहीं है। तो संपादक निरपेक्ष भाव से समाचार दिखाता है, ठीक है। समाचार पत्र पर डालने वाले अखबारों के बारे में निर्णय लेता है, बिल्कुल ठीक है। क्षेत्र से इकट्ठा करता नहीं, ये रिपोर्टर का काम होता है, संपादक का काम नहीं होता है ना। तो ये आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे आते हैं, जनसंचार माध्यमों का मुख्य कार्य क्या है? जनसंचार माध्यमों का, तो इनमें से सभी हो जाएगा। देखिएगा एग्जाम में अगर इनमें से सभी आता है ना तो अधिकतर केसेस में वो सही होता ही होता है, ठीक है। तो आप लोग अगर इनमें से सही आया और आपको समझ में नहीं आया तो आप लोग जरूर इसमें से इनमें से सही मार्कर चले आइएगा। <coughs> पंद्रह नंबर पे आते हैं, भारत में प्रकाशित होने वाला पहला अखबार कौन सा था? देखिए आप लोग सभी को ये चीज़ें मालूम होना चाहिए। तो हमारा भारत में प्रकाशित होने वाला जो पहला अखबार था वो बंगाल गजट था, है ना। आगे आते हैं, क्वेश्चन नंबर आते हैं आपका सोलह में। सोलह में क्या लिखा हुआ देखिएगा, कम से कम शब्दों में तत्काल महज सूचना देना टेलीविजन समाचार के लिए चरण के अंतर्गत कौन आती है? माने कम में, यानी कम से कम शब्दों में कौन जो है सादा सादा न्यूज को दिखा देता है। तो ये फ्लैक्स, फ्लैक्स न्यूज होता है, है ना। फ्लैक्स देखते हैं ना, एक, एक मिनट में सौ, सौ न्यूज़ लीजिए, या एक मिनट में या पाँच मिनट में हज़ार न्यूज़ जो सुनाता है न्यूज़पेपर में या टीवी में। चलिए आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह में। सत्रह से पहले देखिए एक पैसेज दिया हुआ है, निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़ना है और इसके बारे में जवाब देना है। चढ़कर मैंने जीवन रथ पर, प्रलय चल रहा अपने पथ पर, मैंने निज दुर्लभ पद बल पर उससे हारी होड़ लगाई। तो क्या रहा है कि पहला, ये पहला क्वेश्चन है कि प्रस्तुत पंक्तियों के रचनाकार कौन है, रचयिता कौन है? ये जो पैसे लिखा गया है इसका रचनाकार कौन है? जयशंकर प्रसाद है, ठीक है ना। और इसको कहाँ से लिया गया है? देवसेना की प्रेम से, है ना, प्रेम पीड़ा से। तो इस पदार्थ का प्रतिपाद्य मैंने कहाँ से है? देवसेना के प्रेम पीड़ा से। उन्नीस पर आते हैं, इस पद में कौन सा अलंकार है? यमन का अलंकार है ना, जो तुलना करने का अलंकार दिया गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर आते हैं, प्रस्तुत पंक्तियां किस नाटक से ली गई है? तो प्रस्तुत पंक्तियां जो है वो स्कंदगुप्त से लिया गया है। आगे आते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका क्वेश्चन पहले ही दिया हुआ है पैराग्राफ, और कितना कड़ा करूं दिल, माँ ने कहा मैं भाई भाभियों की नौकरानी करके पेट पालूंगा। तो अभी तक आपको ये जरूर समझ में आ गया होगा कि किस लाइन से है, या तो आप पैसेज पूरा पढ़ लीजिएगा। और आपको सबसे सवाल दिया था कि कहाँ से लिया गया है ना, तो ये जो है आप लोगों को मालूम होगा संवदिया से लिया गया है। ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका डी। यहाँ जो है वक्ता यानी बोलने वाला जो व्यक्ति है, बोलने वाला जो व्यक्ति है वो कौन है? तो बड़ी बहुरिया है ना।
यदि माँ मुझे यहाँ से नहीं ले <clears throat> जाएगी तो मैं किसी दिन गले में घड़ा बांधकर पोखरे में कूद मरूंगी। यह भाव किसने प्रकट किया था? यानी कि किस भाव से प्रकट हुआ था? खुशी से, उदास से, या व्याकुलता से, या डर से? तो I think उदास से हुआ था, क्योंकि उसके पास कुछ भी खाने पीने को नहीं था, है ना। डर से थोड़ी हुआ था कि उदास से हुआ था, मैं बहुत ज़्यादा वो दुखी थी। क्वेश्चन नंबर आता है ट्वेंटी फोर पे। ट्वेंटी फोर में क्या है कि यहाँ श्रोता कौन है, यहाँ सुनने वाला जो व्यक्ति था वो कौन है? हरगोविंद, बड़ी बहुरिया, मोहद्दीन और गुल मोहम्मद आगा। तो यह हरगोविंद जी थे जो कि संवदिया का कार्य किया करते थे। संवदिया माने संदेश पहुंचाने का काम किया करते थे, तो वही सुन रहे थे बड़ी बहुरिया का दुख। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पे आते हैं। ट्वेंटी फाइव में क्या लिखा हुआ है कि यह दीप अकेला कविता में दीप किसका, किसका प्रतीक है? तो व्यक्ति का प्रतीक है। कौशल्या किसे देखने के लिए राम से, से पुनः अयोध्या पुरी वापस चलने का निवेदन करती है? कौशल्या किसे देखने के लिए करती है? तो ये हो जाता है दुखी अश्वों को। बुक में पढ़िएगा। चार हाथ अधुकथा किससे शोषण को उजागर करती है? तो सत्ताईस का जो आंसर होगा वो जगह आपका option number one, option number A में मजदूरों का। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस पर आते हैं। दूसरा देवदास कहानी में घटनाएं किस शहर से हुई है? तो दूसरा देवदास कहानी में घटनाएं किस शहर से हुई है? ऑप्शन वन में हरिद्वार है, बद्रीनाथ है, बनारस है और इलाहाबाद है। तो अट्ठाईस का आंसर जो हो जाएगा आपका option one Haridwar. Question number आता है ट्वेंटी नाइन और थर्टी, दो सवाल बचा हुआ है। सूरदास के झोपड़े शीर्षक पाठ में किस उपन्यास से लिया गया है? रंगभूमि से लिया गया है, ठीक है ना। लेखक ने खाऊं उजाड़ू उजाड़ू सभ्यता किसे कहा है? तो ये जो सभ्यता है, ऑप्शन देख लेते हैं, खून, खूब खाना पीना और नहीं, ऑप्शन वन नहीं होगा। जीवन मूल्यों के ताकत पर रखकर किसका के दौड़ते में बढ़ते हुए धार्मिक, तो ऑप्शन नंबर सी बी को टिक कीजिएगा, इसमें आपका आंसर क्लियर हो जाएगा। तो ये टोटलिटी हम लोग देखें तो आप लोग का क्या है कि तीस सवाल का कंप्लीट करवा दिए हैं। ये टोटल जो है वो तीस सवाल ऑब्जेक्टिव का क्लियर हो गया है, ट्वेल्थ क्लास का भी। अब आप लोग से हम ये कहना चाहते हैं कि आप लोग का इसका सब्जेक्टिव लेकर आए या हर एक का सब्जेक्ट बाय आप लोग का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए। जैसे कि अभी आप लोग को मालूम होगा कि आप लोग का जो है टू मार्क्स का क्वेश्चन है, थ्री मार्क्स का क्वेश्चन है और ये फाइव मार्क्स का क्वेश्चन है। तो टू मार्क्स का जो क्वेश्चन है वो आप लोग को छः बनाने के लिए कहा गया है और थ्री मार्क्स का क्वेश्चन भी आपको छः बनाने के लिए आएगा एग्जाम में और फाइव मार्क्स का जो है वो चार बनाने के लिए आएगा। या तो हम आप लोग के लिए सब्जेक्टिव का वीडियो लेकर आए, या तो अगर आप लोग का उस तरह का कमेंट रहता है कि सर सारे सब्जेक्ट बाय सब्जेक्ट नहीं बल्कि चैप्टर का जो है जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोग लिखवा दीजिए जिससे कि मेरा एग्जाम में आ जाए, तो हम उस पर भी काम कर सकते हैं। जैसा कमेंट होगा उस हिसाब से हम लोग काम करेंगे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।